इस वक्त हम मौजूद हैं उत्तर प्रदेश के ददमई गांव में। ददमई गांव में सना रहती है। सना की अगर बात की जाए तो सना वो महिला है जो साजिद की बेवा है। साजिद का एनकाउंटर जो है उत्तर प्रदेश पुलिस ने कर दिया। सना से बात करने के लिए हम लोग यहाँ पर पहुंचे हैं क्योंकि जो दावे साजिद ने किए थे उसमें कितनी सच्चाई है ये जानना बहुत ज़रूरी है। सना, आपकी शादी कब हुई थी साजिद से?
हमारी शादी चार साल हो गए, पचे लग गई।
पांचवा साल लग गया। तो शादी यहीं हुई थी या वहाँ पे हुई थी, बाबा नगर में हुई थी?
ना हुआ नहीं थी, यहीं से सकानों से बारात आई ददमई के लिए।
अच्छा अच्छा, आप पहले से जानती थी साजिद को या घर वालों की मर्जी से शादी हुई थी?
हाँ। घर वालों की मर्जी शादी हुई थी।
अच्छा सना, एक चीज़ और है कि साजिद ने जब दोनों बच्चों को जो मारा था तो ये कहा था उनके घर पे जाके कि जो उनकी पत्नी है यानी आप, वो है प्रेग्नेंट है, बच्चा होने वाला है और उसके लिए पाँच हज़ार रुपये चाहिए।
ना, ऐसी कोई बात नहीं है।
आप प्रेग्नेंट नहीं हैं तो साजिद ने ऐसा क्यों बोला?
ना। और हमें क्या पता, वो जाने।
आप साजिद के साथ ही रहती थी या
घर रहते थे? वो तो नाई काम कर लेते, बाहरों काम करते थे वहीं बाबा कॉलोनी में।
अच्छा अच्छा, बाबा कॉलोनी में।
हम्म।
अच्छा, तो साजिद और जावेद जावेद आप बा, बाबा कॉलोनी में रहती थी या यहाँ पे अपने गांव ददमई में रहती थी?
वहीं सकानू रहते थे, बाबा कॉलोनी में काम करते थे नाई वाला।
अच्छा अच्छा, तो आपको पिछले, क्योंकि चार साल आपकी शादी को हो गए, आपके कोई बच्चा है अभी?
हम्म। ना, कोई बालक नहीं है।
कोई बालक नहीं है।
ना।
तो <clears throat> आपसे कभी साजिद की बात हुई थी इस बारे में कि वो इस तरीके का कदम उठाएंगे क्या, या आपको कुछ शक था कि साजिद इस तरीके साजिद और जावेद मिलकर इस तरीके का काम कर सकते हैं?
ना, हमें कुछ नहीं लगता।
आखिरी बार आपकी बात कब हुई थी साजिद से?
आठ दिन आठ दिन हो गए उनसे बात हुए।
क्या क्या कहा था आखिरी बार जब आपकी बात हुई थी?
कुछ नहीं कहा, वो खैर सल्ला पूछते थे, खाना खा लिया, ठीक हो, बस कोई बात नहीं होती।
अच्छा, तो कभी आपको ये महसूस नहीं हुआ कि किसी से उनका झगड़ा हो या कोई कोई बहस हुई हो किसी से, या कुछ कुछ बात कही हो कि वो किसी से बदला लेना चाहते हैं या किसी से लड़ाई करना चाहते हैं?
हम्म। ना, ऐसी कोई बात नहीं थी, झगड़े वाली कोई बात नहीं थी, हंसी खुशी रहते थे, कोई बात नहीं है ऐसी।
जी, और आपको कब पता चला इस बारे में कि उन्होंने, उन दोनों ने मिलकर, साजिद और जावेद ने मिलकर उन दोनों बच्चों को कत्ल कर दिया है?
कल पता चला है, कल सुबह पता चला है।
अच्छा, आपको यकीन हो रहा है इन बातों पे कि वो उन्होंने ऐसा काम कर दिया?
ना, हमें तो नहीं हो रहा है।
जी,
वो ऐसा काम कर सकते हैं, हमें कोई पता।
कभी किसी चीज़ को लेके परेशान हो, बच्चों को लेके परेशान हो?
कोई परेशानी?
ऐसी कोई बात
ऐसी ऐसी कोई बात नहीं थी। हँसी खुशी रहते थे, कोई बात नहीं कहते थे, कोई बात नहीं हुई।
तो इतना सना, इतना बड़ा कदम उठाया है, दो बच्चों का कत्ल कर दिया, इतनी बेरहमी से कत्ल किया है, तो उसके पीछे कुछ तो कारण रहा होगा ना?
ना कोई कारण नहीं था।
अब कारण तो नहीं को पता होगा हमें क्या पता।
अब वो नहीं पता होगा, हमें क्या पता। हम तो यहाँ थे अपन मायके।
अच्छा, वो आ, ये जो कत्ल करने के बाद आपसे बात हुई थी, फोन किया था आपको, बात हुई आपसे?
ना।
कत्ल के बाद में इनकाउंटर कर दो बात कहाँ से हो जाएगी?
अच्छा,
उनकी मौत हो गई, फिर कहाँ से बात होती?
और जावेद से आपकी बात हुई?
ना। न जावेद से बात हुई, कोई किन्हीं से बात नहीं हुई।
मतलब किसी तरीके का कोई झगड़ा,
कोई ना
ना
कोई कोई फसाद, कुछ
कोई
कोई झगड़ा नहीं होता, कोई झगड़ा नहीं हुआ।
ही नहीं? अच्छा सना, एक चीज़ और कि जैसा आपको पता चला कि जावेद और जो साजिद है उन्होंने इतना बड़ा काम कर दिया, दो बच्चों की, मासूम बच्चों का कत्ल कर दिया, उसके बाद जिस तरीके की सज़ा साजिद को मिली, क्या आपको लगता है वो ठीक हुआ?
अब जब जब कत्ल खून को इल्ज़ाम धर हुआ
हम ना
हाँ जी।
सर पर मार दे गए तो अच्छो ही है बाबू सबके लिए जनता का हो सरकार का हो।
जी जी, ये मतलब इनसे बात कर लेना कि जिस तरीके की सज़ा हुई, एनकाउंटर हुआ, क्या आपको लगता है कि सही हुआ?
हाँ।
मासूम बच्चों का कत्ल किया, ऐसा ही ऐसी ही सज़ा मिलनी चाहिए थी?
अब अच्छी है मिली जो मिली है तो।
क्या आपको लगता है कि सज़ा मिली, अच्छा हुआ सना?
अगर तुम्हें को कोई
जो हुआ सब सही हुआ।
हाँ जी,
मार देवे तो तुम्हारी पत्नी से जब बात पूछी जाए।
जो हुआ सही हुआ, हमें नहीं मालूम हम अपन।
मतलब आप आपका यह मानना है कि जो जो हुआ जो हुआ वो सही हुआ है।
अब एक तो उसके तन में आग लगी है उसको आदमी मारो गो है और तुम ऊपर से जे बात पूछ रहे हो।
चलिए ठीक है।
हैं? वो खुद मर मर के जी रही है कोई तरीका है तुम्हारा मीडिया वालों का?
देखिए ये देखिए ये देखिए सना थी, सना सना वो आ, महिला है जो साजिद की पत्नी है। उनका ये कहना है कि किसी तरीके का कोई झगड़ा नहीं था, किसी तरीके का कोई जो है वो लेन देन नहीं था, पैसों का लेन देन नहीं था।
हैं? मरे भाई को मारा दुखी को दुखी करा।
हालांकि ये कत्ल किया क्यों गया ये अभी जो है वो सवालों के घेरे में है। हालांकि साजिद की जो है वो एनकाउंटर कर दिया गया, लेकिन जावेद अभी भी फरार है।
जब मालूमात करते तो करते इनकाउंटर बिल्कुल राज तो खत्म बता दो।
जब तक क्योंकि जावेद जहीं नहीं पकड़ा जाता तब तक ये कहना बहुत जल्दबाजी होगी कि आखिर इस दोहरे हत्याकांड के पीछे असल वजह क्या है, क्योंकि वजह का अभी तक पता नहीं चल सका है और पुलिस भी लगातार जावेद को तलाश रही है ताकि इस दोहरे हत्याकांड की सच्चाई से पर्दा उठ सके कि इतना बड़ा जो दोहरा दो मासूम बच्चों की हत्या की गई थी इतनी बेरहमी से, वो आखिर क्यों की गई थी। और दूसरी बात यह कि जिस तरीके से जावेद ने जो जो दावा किया था, जो संगीता से कहा था कि पाँच हज़ार रुपये उसे चाहिए, उसकी पत्नी अस्पताल में है, प्रेग्नेंट है, उसके इलाज के लिए चाहिए, सना सामने मौजूद है। सना का कहना है कि वो प्रेग्नेंट नहीं है और ऐसा कोई भी जो बीमार नहीं है। साजिद ने आखिर ऐसा क्यों कहा, ये भी अपने आप में सवालों के घेरे में। फिलहाल जब तक जावेद गिरफ्तार नहीं हो जाता तब तक इस पूरे मामले से पर्दा नहीं उठ पाएगा। वीडियो जर्नलिस्ट जितेंद्र के साथ Rajneesh Sharma, India daily live, Dadmai, Uttar Pradesh.